मुझे गुस्सा मत दिलाओ, कहीं ऐसा ना हो कि मैं तुम्हें थप्पड़ लगा दूं। उसे भगा दो, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हें मार दे। उसे मत मारो, कहीं ऐसा ना हो कि लेने के देने पड़ जाएं। गाइस, कई बार हम इस तरह के सेंटेंसेस यूज़ करते हैं, but most of the time we get stuck while framing these types of sentences in English. लेकिन गाइस बहुत आसान है सच में, अगर आप एक बार रूल देखोगे वो भी बिना रटे आप समझ जाओगे। चलिए ट्रांसलेशन पे आते हैं। अगर आपको बोलना हो मुझे गुस्सा मत दिलाओ, कहीं ऐसा ना हो कि मैं तुम्हें थप्पड़ लगा दूँ, तो अपने सेंटेंस को तीन पार्ट में डिवाइड करो। मुझे गुस्सा मत दिलाओ, इसके लिए आप क्या बोलोगे? डोंट मेक मी एंग्री। कहीं ऐसा ना हो कि, कहीं ऐसा ना हो कि मतलब लेस्ट, इसको इंग्लिश में लेस्ट बोलते हैं। और लेस्ट जब भी आप किसी सेंटेंस में यूज करोगे तो उसके साथ मॉडल हेल्पिंग वर्ब आती है शुड। तो आप क्या बोलोगे? Don't make me angry lest I should slap you. Don't make me angry lest I should slap you. Next, अगर आपको बोलना हो उसे मत मारो, कहीं लेने के देने ना पड़ जाएं, तो don't beat him lest you should be in trouble. Don't beat him lest you should be in trouble. और इन ट्रबल के प्लेस पे आप एक फ्रेज भी यूज कर सकते हो, in pretty pickle. Don't beat him lest you should be in a pretty pickle. अगर आपको बोलना हो उसे भगा दो, कहीं ऐसा ना हो कि वो तुम्हें मार दे, तो drive him away lest he should kill you. Drive him away lest he should kill you. अगर आपको बोलना हो कि चुप रहो, कहीं पापा ना सुन लें, तो कहीं बोलो या फिर कहीं ऐसा ना हो कि, एक ही बात है। तो अगर आपको बोलना हो चुप रहो, कहीं पापा ना सुन ले, तो आप कहोगे keep quiet lest dad should hear. Keep quiet lest dad should hear. तो आई होप आपको ये सेंटेंसेस समझ आए होंगे कि लेस्ट और उसके साथ शुड लगेगा। Now it's your turn to frame sentences using lest and should, and you have to write in the comment section. I would love to read your comments. If you found this video helpful, then please don't forget to like, share and subscribe. Thank you so much for watching.